हर एक रोड बाकी है, हर एक ड्रेनेज बाकी है, हर एक साउचल्या बाकी है, बहुत सारे पानी के टैंका बंद पड़े सो है, बहुत सारे स्कूल कॉलेजेस बंद पड़े सो है, बहुत सारे चितापूर में लोगों को काम नहीं है, इनके बारे में बात करना उनको पसंद नह आगे से दरवाजे से फ्री फ्री बोलकर स्कीमा बता रहा है और पिछे से दरवाजे से सभी भावा बढ़ा के पुरा करनाटक का संतलन बिगाड रहा है यह जो हमारे चितापूर के इमेले है अभी जो मिनिस्टर हो गए खल हमारे चितापूर को आये थे उन्हों चितापूर में आके मिनिस्टर होने के बाद लोगों को बरोसों में लाने का काम करना चाहिए और पब्लिक को ये कहना चाहिए हम क्या करने वाले हैं आगे जाके हमारा क्या क्या development होने वाले हैं उसके बारे में बात करना चाहिए मेरे को लगता एंगों को development में interest नहीं है एंगों को सिर्फ बीजेपी को बगावबाशा करने का ये का आदत गिरेस हो है इसके वजह से जो है ना आज पब्लिक को चितापूर के हम जनता को बीजेपी के बारे में सिर्फ लोगों को जहर भरने का काम कर रहा है लेकिन डेवलपकरन का ये बीने हो रहा है तो हम उनको गुजारिस करेंगे कि आप बीजेपी के बारे में बोलने से ज़्यादा काम भी करके दिखाओ यह हमारी गुजारिस है आपसे आपका तो खाली भाशन करना एकिज कांग्रेस का काम है लग रहा अभी सोभी पांच गारेंटियों में आप सब लोग देख सकते हैं यह आगे से दरवाजे से फ्री फ्री बोलकर स्कीमा बता रहे और पचे से दरवाजे से सभी भावा बढ़ाके पुरा करना टक का संतलन विगाड रहे और यहां का पूरा यह जो रहा ग्रोध को दबाने का काम कर रहे हैं कांग्रेस वाले और इनको तो जो जो बात करना है हमारे बारे में कुछ-कुछ खतम दुकान बंद भाग गया खर गया बोड़ रहे तो मैं एकी बात कहना चाहता हूं हम तो व्यापारी अदमी हैं हम तो दंदे वाले फाइदा हुआ तो चलू रखते लुक्षान हुआ तो बंद रखते लेकिन हमारा ब हमारे बंजारे समाज के उपर हमारे लमानी समाज के उपर कितना प्यारे है बोलकर आज लगरा तो इस वज़े से मैं एक हमारे चितापूर जनता को और हमारे गुलवरा डिश्टी के जनता को कहना चाहता हूं साफ साफ नजर आता है इनको एक अधिकारी आने के बाद इनक हर एक रोड बाकी है, हर एक ड्रेनेज बाकी है, हर एक सावचला बाकी है, और बहुत सारे पानी के टैंका बन पड़े सो है, बहुत सारे स्कूल कॉलेजेस बन पड़े सो है, बहुत सारे चितापूर में लोगों को काम नहीं है, इनके बारे में बात करना उनको पसंद नहीं ह उनको सिर्फ BJP के बारे में उंगली करना बहुत पसंद है